क्या गाइज़ आप भी अपने बालों के झड़ने से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हो? आपको इसका सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा है तो गाइज़ ये वीडियो सिर्फ आपके लिए होने वाला है। वीडियो के एंड तक आप ज़रूर बने रहें। आपको जो भी प्रॉब्लम है बालों का, जो भी हेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, आपका सारा प्रॉब्लम आज सॉल्व होने वाला है। तो गाइज़ वीडियो के एंड तक आप ज़रूर बने रहें ताकि आपको अच्छे से पता चल पाए कि क्या क्या प्रोसेस होने वाला है और कैसे कैसे यूज़ करना है। तो गाइज़ अगर जो वीडियो को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है, तो फटाफट से वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दें और जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं उतना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए गाइज़ फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ इस वाले होम रेमेडी को बनाने के लिए, इस वाले हेयर मास्क को बनाने के लिए हमें सबसे पहले लेना होगा ओनियन। तो गाइज़ मैं यहाँ पर तीन ओनियन ली हुई हूँ। अगर जो आपका बाल थोड़ा लंबा है या थोड़ा छोटा है तो आप अपने हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। आप चाहे तो एक ओनियन भी ले सकते हैं, दो भी ले सकते हैं और तीन भी ले सकते हैं। तो गाइज़ मेरे हेयर जो है थोड़े लंबे हैं तो मैंने यहाँ पर तीन ओनियन लिया है और इसे अच्छे से कद्दू क्रश कर रही हूँ। गाइज़ अगर जो आप कद्दू क्रश नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर मिक्सी जार का भी यूज़ कर सकते हैं। आप मिक्सी जार में इसे डालकर अच्छे से इसको मिक्स कर लें, अच्छे से इसका पेस्ट तैयार कर ले। गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने सारे ओनियंस को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। तो एक बाउल में अब इसका रस हमें निकालना है। तो गाइस आप यहाँ पर चाहे तो हाथों की हेल्प से भी कर सकते हैं और अगर जो चाहे तो आप कॉटन के, कोई कॉटन का कपड़ा लेना है आपको, उसकी हेल्प से भी आप इसका रस निचोड़ सकते हैं अच्छे से। तो गाइज़ मैं यहाँ पर ओनियन जूस ऐसे ही हाथ से ही निकाल रही हूँ, आप देख सकते हैं गाइज़। तो गाइज़ इसी प्रोसेस से ओनियन जूस निकाल लेना है एक बाउल में और फिर एक बाउल में निकलने के बाद ओनियन जूस को, तो चलिए हम तैयारी करते हैं अब हेयर मास्क को बनाने की। तो गाइज़ हेयर मास्क को बनाने के लिए हमें सबसे पहले लेना होगा ओनियन जूस जो हमने निकाला था एक बाउल में, वो ले लेना है आपको। और आपको लेना है कोकोनट ऑयल और आपको लेना है ऑलिव ऑयल और आपको लेना है विटामिन ई कैप्सूल। तो गाइज़ यही सब चीज़ों से बन जाएगा हमारा होम रेमेडी हेयर मास्क बिल्कुल परफेक्ट वाला। तो गाइज़ आप देख सकते हैं ओनियन जूस में मैं यहाँ पर मिक्स कर रही हूँ एक से करीब डेढ़ चम्मच के करीब मैं यहाँ पर मिला रही हूँ ऑलिव ऑयल। तो आप भी इसमें मिला लें ऑलिव ऑयल डेढ़ चम्मच के करीब या दो चम्मच भी आप डाल सकते हैं। और फिर यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ विटामिन ई कैप्सूल। तो गाइस विटामिन ई कैप्सूल आप चाहे तो एक भी डाल सकते हैं या दो भी डाल सकते हैं। तो विटामिन ई कैप्सूल अपने मन पर है। और फिर यहाँ पर मैं डाल देती हूँ कोकोनट ऑयल। तो गाइज़ कोकोनट ऑयल भी मैं कम से कम एक चम्मच के लगभग ले रही हूँ। गाइज़ ये जमा हुआ है, इस वजह से आपको उतना पता नहीं चल रहा है। आप अगर जो आपके पास अगर जो पिघला हुआ कोकोनट ऑयल है तो आप पिघला हुआ इसमें डाल दें एक चम्मच और फिर डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर ले। गाइज़ यहाँ पर धूप है तो यहाँ पर धूप में भी अच्छे से मेल्ट हो जा रहा है कोकोनट ऑयल, आप देख सकते हैं। तो गाइज़ अब इसको कुछ नहीं करना है, बस इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है, कम से कम एक मिनट के करीब मिक्स करना है। क्योंकि यहाँ पर कोकोनट ऑयल मेरा जमा हुआ था, इस वजह से मुझे एक से करीब दो मिनट तक करना पड़ रहा है अच्छे से मिक्स। अगर जो आपका ऑयल पिघला हुआ रहेगा पहले से तो आपको इतना मिक्स नहीं करना पड़ेगा, आपको बस हल्का सा हाथ चलाना पड़ेगा और फिर रेडी रहेगा। तो गाइज़ ये हमारा होम रेमेडी हेयर मास्क बिल्कुल रेडी है। तो चलिए गाइज़ अब फटाफट से मैं आपको लगा के दिखाती हूँ इसे। तो गाइज़ आपको लेना है यहाँ पर एक कॉटन पैड और कॉटन पैड की हेल्प से आपको अच्छे से अपने पूरे स्काल्प में पार्टीशन कर करके लगाना है, अच्छे से लगाना है ताकि आपका पूरा स्काल्प में लग जाए और ये अच्छे से एब्जॉर्ब हो और इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आपको मिले।
गाइज़ इससे जो भी गंजापन का प्रॉब्लम होता है, हेयर फॉल का जो भी प्रॉब्लम होता है, हमारे बालों में जो रूसी हो जाती है, खुजली जो होता है, वो सभी को प्रॉब्लम दूर करने में ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। और गाइज़ अगर जो आप इसे रेगुलर यूज़ करोगे तो आपका जो भी खोया हुआ बाल है, झड़ा हुआ बाल है, वो बिल्कुल वापस आ जाएगा और आपको बहुत अच्छा फील होएगा। तो गाइज़ आपको इसी तरह से पार्टीशन कर करके आगे पीछे हर जगह लगाना है। अपने हेयर लेंथ में भी आपको लगाना है, हेयर एंड में भी लगाना है, ताकि जो दो मुँहे बाल होते हैं वो भी ख़त्म हुए और आपका जो हेयर ग्रोथ है उसमें भी काफ़ी हेल्प मिले आपको। तो गाइज़ आपको अच्छे से लगाना है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और हाँ गाइज़ आपको हेयर मास्क लगाने के बाद मसाज ज़रूर से करना है। आपको कम से कम पाँच मिनट का टाइम देना है अपने मसाज करने में। गाइज़ मसाज करने से जो भी हम अपने स्काल्प में लगाते हैं वो अच्छे से अब्जॉर्ब होता है और उसका रिज़ल्ट हमें अच्छा मिलता है, तो इसलिए मसाज करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ गाइज़ इस वाले मास्क को लगाने के बाद आपको कम से कम एक से डेढ़ घंटा आपको अपने हेयर में रखना है, उसके बाद ही शैम्पू करना है। और हाँ गाइज़ इस वाले हेयर मास्क को आपको कम से कम मंथ में चार बार एटलीस्ट लगाना ही लगाना है। अगर जो पाँच छः बार भी लगा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको मिनिमम चार बार आपको लगाना ही लगाना है, तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिल पाएगा।
तो गाइज़।
ये था हमारा आज का वीडियो। कमेंट कर कर अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ जरूर शेयर करें और ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। और इस वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं शेयर करें। तो चलिए गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till take care, bye bye.